Hello students, welcome to my channel. बेटा आज के लेक्चर में बेटा कक्षा 7 के स्टूडेंट्स को मैं चैप्टर नंबर 11 परिमाप और क्षेत्रफल का बाकी बचा हुआ सॉल्यूशन करवाने जा रही हूँ Workbook का। ठीक है भाई, पिछले लेक्चर्स में मैंने पेज नंबर 132 तक और बेटा जी क्वेश्चन नंबर 20 के फर्स्ट पार्ट तक करवा दिया था। ये क्वेश्चन नंबर 20 का सेकंड पार्ट है। क्वेश्चन क्या था कि एक 22 सेंटीमीटर लंबे तार को मोड़कर वृत्त बनाया गया था, तो उस वृत्त की त्रिज्या आपने निकालनी थी। तो मेरी उस वृत्त की जो त्रिज्या आई थी, मैं आपको याद दिला दूँ, वो सेवन बाई टू सेंटीमीटर आई थी। तो ये कहता है कि इस वृत्त की त्रिज्या के बराबर भुजा वाले वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। अब मैंने ये एक वर्ग ले लिया भाई, और इस वर्ग की जो भुजा है वो सात बटा दो है। ये वाली भुजा भी सात बटा दो। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा गुणा भुजा, यानी भुजा का वर्ग तो सात बटे दो का वर्ग, तो सात बटे दो का वर्ग होता है सात बटे दो गुणा सात बटे दो। अंश को अंश से, ऊपर वाले को ऊपर वाले से गुणा करते हैं, दो को दो से यानी चार, तो वर्ग का क्षेत्रफल आ जाएगा उनचास बटे चार वर्ग सेंटीमीटर। अब इसका अंतिम भाग है, क्या तुम बता सकते हो किसका क्षेत्रफल अधिक होगा और कितना अधिक? आपको याद दिला दूं, पिछले लेक्चर में कराया था मैंने वृत्त का क्षेत्रफल जो कि सेवेंटी सेवन बाई टू आया था, वर्ग का क्षेत्रफल फोर्टी नाइन बाई फोर आया था, तो वृत्त का अधिक है और दोनों को मैंने घटाया, लघुत्तम लिया तो एक सौ पाँच बटे चार वर्ग सेंटीमीटर अधिक आया। आगे चलो, ये कहता है क्या वृत्त में कोई कोना होता है? नहीं होता। आगे चलो, <clears throat> यदि तुम्हें वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करना हो तो तुम कैसे ज्ञात करोगे? आओ एक क्रियाकलाप द्वारा समझें। इसने क्या किया हुआ है कि ये ब्लॉक्स बनाए हुए हैं और इन ब्लॉक्स में ये वर्ग बनाया हुआ है, दिख रहा है। इस वर्ग के बाहर, मैं उल्टा बोल गई, अंदर वृत्त बनाया हुआ है, बाहर एक बड़ा वर्ग वर्ग बनाया हुआ है और अंदर एक छोटा वर्ग। बाहर वाले वर्ग की चार लंबाई है, देखो एक दो तीन चार खाने हैं तो चार है। अंदर वाले वर्ग की भुजा दो है, उन दोनों के क्षेत्रफल को घटा दो तो सोलह में से चार गए तो वृत्त का क्षेत्रफल उसके अंदर अंदर है। बात को समझना कि बाहर वाले वर्ग से छोटा और अंदर वाले वर्ग से बड़ा है हमारा वृत्त, तो बाहर वाले का क्षेत्रफल सोलह है, अंदर वाले का क्षेत्रफल चार है, उन दोनों के बीच में मतलब लगभग बारह के आसपास पाएगा। <clears throat> आगे चलो, ये सारा लिख लेना इसमें से देखकर।
ऊपर वृत्त का चित्र दिया गया, उसी वृत्त को एक वर्ग बाहर से पूरा ढकता और एक उसके अंदर है, मैं बता चुकी हूँ। अब यदि तुम्हें दी गई ग्रिड की सहायता क्षेत्रफल निकालना हो तो कैसे निकालोगे? तो हम क्या करेंगे भाई, हम तो वृत्त के अंदर स्थित खानों को गिनकर वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, जो कि बारह वर्ग इकाई के लगभग आता है। आप देख भी लो एक बार, वर्ग के अंदर खाने देख लो पूरे पूरे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ दस ग्यारह बारह, आधे से कम को हम छोड़ देते हैं, तो आ गया बारह वर्ग इकाई। आगे चलेंगे, इस वृत्त के क्षेत्रफल का मान इसके बाहरी वर्ग के क्षेत्रफल से कम और अंदर वाले से ज़्यादा होगा, मैंने बता दिया। अतः दोनों के बीच का मान होगा, यानी सोलह से कम और चार से ज़्यादा, जो कि कितना आ रहा है, बारह आ रहा है। आगे चलो, दोनों वर्गों के क्षेत्रफल से वृत्त के क्षेत्रफल का अनुमान लगाओ और छोटे वर्गों को गिनकर जांच करो। तो सारी बात मैंने आपको बता दी है। अब कहते हैं तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त बनाओ, तो ये मैंने अपनी Workbook में बनाया था, थोड़ा प्रिंट साफ नहीं आया। ये मैंने केंद्र लिया था और इतनी ये मैंने तीन सेंटीमीटर त्रिज्या ली थी। दूसरी बात, साइड में आपको एक ग्रिड दे रखी है, उसमें भी देखो एक और कोई ब्राइट कलर लूँ और रेड लेती हूँ, देखो दिखेगा तो एक दो तीन, ये केंद्र है और इतना लेकर एक वर्ग ये खींच रखा है यहाँ पर। आ गई बात समझ में। अब हम इससे अगले पर बढ़ते हैं। क्या पूछता है ये, उपयुक्त विधि का प्रयोग करो और बताओ कि इस वृत्त का क्षेत्रफल का मान किन दो वर्गों के क्षेत्रफल के बीच होगा। ऊपर वापस चलो भाई, ये देख लो, इसके बाहर एक वर्ग खींच रखा है मैंने, ये खींचा। इसकी भुजाएं कितनी है, एक मतलब कितनी लंबी है, दो तीन चार पाँच छः वर्गों से बनी है, तो इसकी भुजा तो छः है। एक वर्ग इसके अंदर है, ये दिख रहा है जो पीला पीला हो रहा है, एक दो तीन चार, तो छः के वर्ग और चार के वर्ग के बीच होगा इसका क्षेत्रफल। तो ये हो गया छः का वर्ग छत्तीस और चार का वर्ग सोलह के बीच में आ जाएगा क्षेत्रफल। आगे चलते हैं। क्या तुम वृत्त के क्षेत्र का अनुमान लगाने का कोई और तरीका बता सकते हो? ग्रिड गिन कर भी निकाल सकते हैं, तीस वर्ग इकाई होगा और तीस देख लो सोलह से ज़्यादा है और छत्तीस से कम है। ग्रिड गिननी मैंने बताई दी थी तुम्हें कि इस पूरा ये पूरा वर्ग है, देख लो भाई, और इसके अंदर पूरी पूरी एक आधी आधी दो मिलकर एक हो जाएंगी, आधी से ज़्यादा है तो उसको भी एक मानकर इन सबको गिन लेना। ये जितने भी खाने इसके अंदर बने हुए हैं तीस आ जाएंगे। चलिए अब हम आगे चलते हैं। तुम वृत्त का क्षेत्रफल जानते हो, इसे ऐसे भी निकाल सकते हैं पाई आर स्क्वायर. ये मैंने वैसे ही लिख दिया, इसने एक तरीका और बताया है, क्या बताया है देखो जरा।
इस वृत्त को समान मोटाई के आठ संकेंद्रीय वलयों में चित्र अनुसार बांट लो। एक सफ़ेद रंग में बांटा, फिर एक काले में, फिर एक सफ़ेद में, फिर एक ग्रे में, लाइट ग्रे, डार्क ग्रे, सफ़ेद ग्रे, इनमें आठ हिस्से कर लिए एक ही मोटाई के। इनको बीच में से काटा और काट के सबको सीधा कर लिया। देख लो, आयत बनाई और सभी आयत बनाने के लिए काट कर सीधा कर लिया, यानी सबसे बड़ा सबसे नीचे, फिर उसके ऊपर, फिर तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, आठों के आठों एक के ऊपर एक लगा दिए। अब ये कहता है कि अगर वृत्त की त्रिज्या आर है तो प्रत्येक आयत की चौड़ाई क्या होगी। भाई एक बात को समझो, ए, ये है आर, कितने हिस्से हो रहे हैं इसके, देखो इसने कर भी रखा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हिस्से हो रहे हैं, तो एक आयत की लंब मोटाई आर बटे आठ हो जाएगी। ठीक है, त्रिभुजों की जमावट से बने त्रिभुज की ऊंचाई कितनी हो जाएगी, आर हो जाएगी। ये देखो ये ऊंचाई एक बार देखना भाई, ये जो पूरी की पूरी ऊंचाई है ये त्रिज्या के बराबर है हमारी, और ये पूरा कितना है, आर बटे आठ है, और ये आर है। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, ऊपर वाले की ऊपर से आर की दो, नीचे वाले की नीचे से गुणा कर दो, आर स्क्वेयर बटे सोलह आ जाएगा। क्षेत्रफल वृत्त की परिधि हो जाएगी दो पाई आर. त्रिभुज का, अच्छा वो गलत बता गई भाई मैं, त्रिभुज का आधार था वो तो, सॉरी, आर बटे आठ तो ये था ना, एक मिनट मेरी बात सुनो, थोड़ी सी गड़बड़ कर दी, आर बटे आठ, आर बटे आठ, आर बटे आठ, आर बटे आठ, तो ये पूरा तो आर था, और ये जो लंबाई है ना, ये लंबाई कहाँ से आई है, तुम थोड़ा सा ध्यान करो, इस बाहर वाले को काट के सीधा कर दिया तो जितना ये घेरा था उतनी लंबाई थी, और ये घेरा कितना होता है, दो पाई आर. अब सुनो मेरी बात को, ये है दो पाई आर और ये पूरा है आर. क्षेत्रफल क्या होता है त्रिभुज का, एक बटे दो <clears throat> गुणा आधार गुणा ऊंचाई, कट गया, ये आ जाएगा पाई आर स्क्वेयर. तो ये यहाँ पे इसने बता दिया कि इस आधार पर वृत्त का क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वेयर. चलिए नीचे दी गई आकृतियों का क्षेत्रफल ज्ञात करो। अब आकृति देखो क्या क्या है, ये तो त्रिभुज है, ये अर्धवृत्त है, ये अर्धवृत्त है और ये अर्धवृत्त है। तो ये कैसे निकलेगा, देखो थोड़ा बड़ा कर रही हूँ मैं। एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल और तीन अर्धवृत्तों का क्षेत्रफल। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वर्गमूल तीन बटे चार गुणा भुजा का वर्ग, यह आपकी क्लास के हिसाब से थोड़ा मुश्किल है। और तीन अर्धवृत्त, एक वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वेयर, उसका कर दो आधा, और तीन अर्धवृत्त हैं तो तीन से गुणा कर दो। यही मैंने यहाँ का रखा है, तीन बटे दो पाई का पाई सात बटे दो का वर्ग, इसको हल कर दिया। वर्गमूल तीन बटे चार, सात का वर्ग हो गया उनचास, तीन बटे दो पाई की जगह बाईस बटे सात, उनचास बटे चार, काट पीट के हल करके मैंने ये लिख दिया।
अब आ रहा है कि इसका क्षेत्रफल ज्ञात करो तो बड़े छायांकित भाग का करना, यानी इस बड़े वृत्त में से जब मैं छोटा वृत्त घटा दूंगी तो ये हिस्सा मेरा बच जाएगा जिसमें मैं लाइन लगा रही हूँ। तो बड़े वृत्त का क्षेत्रफल हो गया पाई आर स्क्वायर, त्रिज्या कितनी है चार, पाई गुणा चार का वर्ग, पाई गुणा दो का वर्ग, सोलह पाई घटा चार पाई बारह पाई। आगे बढ़ो, ये ऊपर एक त्रिभुज दे रखा है, नीचे एक अर्धवृत्त। त्रिभुज के क्षेत्रफल में अर्धवृत्त का जोड़ दो, क्षेत्रफल आ जाएगा। त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई। तो ये हमारा आधा लिया है भाई मैंने, ये एक मिनट, ये इसने ना थोड़ा सा, ये जो एक तो ये माप है ना ये गलत है जिसको अब मैं ढक रही हूँ। ये हिस्सा तीन है, ये हिस्सा तीन है, तो ये पूरा हमारा कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रही है मेरी बात आपको? या फिर पूरी भुजा ये तीन लेनी पड़ेगी, तो इसको छः ले लेना और एक बटे दो गुणा छः गुणा तीन, दो से छः कट के तीन आ जाएगा और ये तीन तिया नौ बन जाएगा। जो मैं अब करवा रही हूँ ना वो कर लेना। और ये हो जाएगा नौ जमा नौ बटे दो पाई, बल्कि इसको ना यहीं पर आप छोड़ देना, इस हिस्से को भी काट देना। इस वीडियो को दो मिनट पॉज करके यहीं आपने करना है कि ये जो था, फिर बता दूं, ये आधा हिस्सा तीन था, ये आधा हिस्सा तीन था, तो ये पूरा हो गया छः, आधार छः हो गया, ऊंचाई तीन हो गई, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल हो गया एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, और ये हो गया अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। दोनों को जोड़ा तो ये कुल क्षेत्रफल आ गया। आगे बढ़ते हैं, छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। ये पूरे वर्ग की भुजा चार है, तो इस वृत्त का व्यास भी चार है, तो इस वृत्त की त्रिज्या चार का आधा कितनी हो जाएगी, दो। समझ में आ रही है बात? तो अब ये कहता है कि वृत्त वृत्त का क्षेत्रफल निकाल दो, तो वृत्त छायांकित भाग क्या है, वृत्त है, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई गुणा आर स्क्वायर, तो चार पाई आ जाएगा। अब इसमें क्या करना है, एक वृत्त का क्षेत्रफल निकाल के उसका चार गुणा कर दो। ये पूरी भुजा कितनी है, चार है, तो एक वृत्त का व्यास कितना हो गया, दो, तो एक वृत्त की त्रिज्या कितनी हो गई, एक, तो क्षेत्रफल एक वृत्त का कितना आएगा, पाई गुणा एक का वर्ग यानी पाई। चार वृत्त हैं, क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, चार गुणा पाई यानी चार पाई। अब ये पूछ रहा है कि तुम्हारे अनुमान से दोनों वर्गों में किसका रंगीन हिस्सा अधिक है, तो दोनों बराबर हैं। और आगे चलो, गणना करके जांच करो, तो गणना पिछले पृष्ठ पर है। पिछले का मतलब है कि ये देखो मैंने कैलकुलेशन पहले ही यहाँ कर दी थी, तो उसको तुम अगले पर उतार लेना। आ जाओ, यदि भुजा छः हो तो क्या होगा, तो छः हो भाई, ये छः है तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, तीन, तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा पाई गुणा तीन का वर्ग यानी नौ पाई।
अब ये पूरा छः है तो ये आधा हो गया तीन और त्रिज्या हो गई तीन बटे दो, इसका क्षेत्रफल निकाल के चार गुणा करोगे तो भी बराबर आएगा। ये कहता है एक वर्ग में नौ या सोलह वृत्त हो तो भी क्षेत्रफल समान होगा। आ जाओ तेईसवें पर, इस आकृति का परिमाप ज्ञात करो। ये आकृति है, परिमाप का मतलब अब ध्यान देना जहाँ जहाँ मैं कलर कर रही हूँ, ये ये, फिर ये, फिर ये और फिर ये, ये चारों वृत्त हैं, ठीक है, चारों वृत्त हैं। अब मैं एक और अलग कलर लेती हूँ, ब्लू लेती हूँ। तो इस वृत्त की त्रिज्या निकाल के देखो, इस वृत्त को और इस हरे हरे को मिलाओगे तो पूरा एक नीला वृत्त बन जाएगा। और इस हरे को और इस हरे को मिलाओगे तो एक और बड़ा वृत्त बन जाएगा। और ये हरा हिस्सा निकालोगे तो बड़े वृत्त की परिधि, और ये नीला हिस्सा निकालोगे तो छोटे वृत्त की परिधि। अब परिधि क्या होती है, दो पाई आर. तो इसकी त्रिज्या तो कितनी हो जाएगी, तीन पॉइंट पाँच, यानी कि सात बटा दो। और इसकी त्रिज्या नहीं, एक मिनट भाई मेरी बात ध्यान से सुनना, ये पूरा साढ़े तीन है, साढ़े तीन का आधा करोगे तो पैंतीस बटे बीस आएगा, पाँच सात पैंतीस, पाँच चौका बीस, ये तो इसकी त्रिज्या आ जाएगी छोटा आर सात बटे चार। अब आ जाओ इस पे, बड़ा आर सात का आधा सात बटे दो, तो मैंने क्या लिख दिया, बड़े वृत्त का परिमाप जमा छोटे का, बड़ा वृत्त हो गया दो पाई बड़ा आर, दो पाई छोटा आर, दो पाई कॉमन लिया, बड़ा आर जमा छोटा आर, वैल्यू रख दी, लघुत्तम ले दिया और हल कर दिया। थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देती हूँ, वीडियो को पॉज करके नोट कर लेना। अब आ जाओ चौबीसवें प्रश्न पर। ये कहता है आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले, आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल ज्ञात करो। ये अपने आप कर लेना, आर आठ है, परिधि होती है दो पाई आर, दो गुणा बाईस बटे सात गुणा आठ, हल कर दो पचास पॉइंट दो आठ सेंटीमीटर। और क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, पाई की जगह रख दिया बाईस बटे सात गुणा आठ गुणा आठ, हल करके आ रहा है दो सौ एक दशमलव एक चार वर्ग सेंटीमीटर। और ये हमारा <clears throat> लास्ट पेज है। एक आयताकार पार्क के अंदर बने छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो एक छोटी सी बात है, ये बाहर एक आयत है, इसका क्षेत्रफल निकालो और इसमें से ये अंदर वाला घटा दो, ये छायांकित भाग आ जाएगा। यही मैंने कर रखा है, थोड़ा बड़ा करके दिखाती हूँ। <clears throat> बाहरी आयत का क्षेत्रफल देखना भाई, एक मिनट एक मिनट। बाहरी आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई, ये लंबाई दस है, चौड़ाई देख लो सात है, तो सत्तर हो गया। अंदर की लंबाई भी पाँच है, चौड़ाई भी पाँच है, तो पच्चीस हो गया। सत्तर में से पच्चीस घटाओगे तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल हमारा आ जाएगा पैंतालीस वर्ग मीटर।
अच्छा भाई, अब ये जो छब्बीसवां क्वेश्चन है ये आपकी कक्षा के हिसाब से बिल्कुल गलत है, आपके लेवल का नहीं है। ये कह रहा है कि चित्र में फर्श का डिजाइन दिखाया गया है। भाई डिजाइन ना केवल ये है जिसमें रंग भर रहा है, और ये टेढ़ा दे रखा है। टेढ़ा दे के जब मैं इसकी लंबाई निकालती हूँ तो ये चौंतीस का वर्गमूल आती है, जो कि आपने अभी नहीं सीख रखा। ये कहता है छायांकित भाग पर संगमरमर के पत्थर लगाने हैं, एक वर्ग मीटर के कितने पत्थर लगेंगे। तो मैं, ये है असली तरीका, लेकिन मैंने क्या किया, मेरी बात को सुनो, मैंने नाम दे रखा है देख लेना, और मैंने इस पूरी लंबाई को दस मान लिया, तो ये लंबाई भी कितनी हो गई दस, और ये कितनी है एक। अब ये जो मैं, ये जो मैं डार्क कलर कर रही हूँ ना पिंक, इसको देखो, ये एक आयत है जिसकी लंबाई दस है, चौड़ाई एक है, तो इसका क्षेत्रफल हो गया दस गुणा एक। ऐसे ही ये मेरी दूसरी आयत है ब्लू कलर में, इसकी भी दस गुणा एक, लेकिन ये बीच वाला हिस्सा तुमने डबल कर दिया। भाई जो ये बीच में क्षेत्रफल है, ये जो मैं गोल गोल कर रही हूँ दिख रहा हो, तो ये दो बार आ गया, तो इसको घटाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये जब मैंने पिंक पट्टी ली तो भी आ गया, ब्लू पट्टी ली तो भी आ गया, और ये कितना है वन बाय वन, ये रहा। तो अब थोड़ा सा ध्यान दो, थोड़ा और बड़ा करके दिखाती हूँ मैं आपको कि मैंने इसको दस मान लिया। क्यों मान लिया मैंने दस? क्योंकि ये आपको दे नहीं रखा। अगर ये दस है और ये एक है तो ये पूरा आयताकार हिस्सा दस हो गया। ऐसे ही ये वाली पट्टी भी दस वर्ग मीटर हो गई और बीच वाली पट्टी दो बार आ गई थी, उसको घटा के उन्नीस वर्ग मीटर आ गया। एक वर्ग मीटर का एक पत्थर है तो उन्नीस वर्ग मीटर में कितने पत्थर लग जाएंगे? उन्नीस। आपकी इसमें गलत क्यों है? क्योंकि ये भुजा तीन है, ये पाँच है, ये नब्बे का कोण है। पाइथागोरस प्रमेय से जब मैं इसको निकालूंगी तो ये वर्गमूल चौंतीस आएगा, जो कि आपकी समझ में अभी नहीं आएगा। तो आप इसको इस तरीके से कर लेना, नहीं तो छोड़ देना। शेष फर्श पर कितने पत्थर लगेगा, तो शेष कितना बच गया भाई फर्श, अब वो भी देख लो। ये दस था और ये दस था, ठीक है, तो दस बाय दस का हो गया सौ, सौ में से उन्नीस घटाया तो इकहत्तर वर्ग मीटर का पत्थर और लग जाएगा। और ये इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है। एक वर्गाकार प्लाट में एक तरफ मकान है, ये तो मकान है, ये बगीचा है। प्लाट का क्षेत्रफल, प्लाट की देखो लंबाई ये देखो कितनी है, आठ है और आठ चौड़ाई है, तो आठ आठ चौंसठ हो गया। बगीचे का क्षेत्रफल, बगीचा एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या दो है, तो पाई गुणा दो का वर्ग बाईस बटे सात, अठासी बटे सात। मकान और बगीचे को छोड़कर प्लाट के शेष भाग का क्षेत्रफल, मकान का क्षेत्रफल हमने नहीं निकाला है, पहले तो मेरी बात सुन लो। तो मैं पहले निकाल रही हूँ मकान, मकान है आयताकार, जिसकी ये चौड़ाई तो आठ है और लंबाई आठ है, चौड़ाई चार है, तो मकान का क्षेत्रफल हो गया बत्तीस, नोट कर लेना। अब आगे आ जाओ, अगर इस पूरे प्लाट में से मकान भी हटा दूं, बगीचा भी, तो बाकी निकल ही आया। तो वही चीज़ ये पूछ रहा है और वही मैंने करा है कि मकान को और बगीचे को छोड़कर शेष क्षेत्रफल, तो ये चौंसठ तो हो गया प्लाट का क्षेत्रफल, बत्तीस हो गया मकान का, अठासी बटे सात हो गया बगीचे का, दोनों को उठा के जोड़ दिया और चौंसठ में से घटा दिया। ये हल मैंने कर रखा है, आप अपना देख लेना। चौंसठ घटा इसका हमने ले लिया ये लघुत्तम, हल करके ये आ गया, सारा हल करके एक सौ छत्तीस बटे सात वर्ग मीटर आ गया। अब आगे चलो, यदि बगीचे के चारों ओर तार की बाड़ लगानी है, बगीचा तो बगीचे की बगीचा करना था भाई, मैंने मकान कर दिया, सॉरी। बगीचा तो ये है, तो बगीचा तो वो है वृत्ताकार है, वृत्ताकार है तो दो पाई आर दो गुणा बाईस बटे सात गुणा दो, तो बाईस दूनी चवालीस, चवालीस दूनी, ये अब अपने आप उतार लेना, जो पिंक कलर में है वो उतार लेना, अट्ठासी बटे सात सेंटीमीटर लंबा तार, मीटर लंबा तार लग जाएगा। और ये कहता है कि पचास रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से शेष भाग पर फर्श लगाने का खर्चा, तो तुम जरा ये देखो, शेष भाग का क्षेत्रफल एक सौ छत्तीस बटे सात, इसको पचास से गुणा कर दो, खर्चा आ जाएगा एक सौ छत्तीस बटे सात गुणा पचास, दोनों की गुणा करी अड़सठ सौ बटे सात, नौ सौ इकहत्तर रुपये बयालीस पैसे। तो ये था आपका complete chapter number eleven. Lecture पसंद आया हो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। थैंक.